अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब। आज मैं आपके लिए बंद गोभी या पत्ता गोभी की इतनी सुपर डिलीशियस recipe लेकर आई हूँ। सबसे पहले आप इसका लुक देख लीजिए। इसको देखने के बाद किसका खाने का मन नहीं करेगा और ये बनाने में भी बहुत आसान है। इसको बनाने में टाइम भी नहीं लगता और टेस्ट में भी एकदम सुपर डिलीशियस recipe है। तो टाइम ख़राब ना करते हुए recipe को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने लिए हैं यहाँ पर दो टमाटर, दो हरी मिर्च, इनका एक फ़ाइन पेस्ट हम बनाकर तैयार कर लेंगे। इधर हम एक पैन में दो बड़े चम्मच ऑयल लेंगे। जब तक ऑयल गर्म हो रहा है मैं आपको बता देती हूँ कि हमें करना क्या है। मैंने यहाँ पर आधा किलो गोभी को अच्छे से कट करके वॉश करके एक टोकरी में रख दिया था, जिससे कि इसका जितना भी एक्स्ट्रा वाटर है वो निकल जाए। साथ ही हम दूसरी तरफ एक बड़े पैन में पानी गर्म होने के लिए रख देंगे। वो मैं बताऊंगी आपको आगे वीडियो में कि ये हमने क्यों रखा है। अब हमारा ऑयल अच्छे से गर्म हो गया है। हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच राई, आधा चम्मच सौंफ, आधा चम्मच कलौंजी, चार से पाँच कड़ी पत्ता। मेरे पास फ्रिज के रखे हुए थे, आपके पास फ्रेश हो तो आप फ्रेश ऐड कर दीजिए। और इनको हम हल्का सा क्रैकल कर लेंगे। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे तीन नॉर्मल साइज़ की प्याज, जिसको मैंने बारीक कट कर लिया है। और जो प्याज नहीं खाते वो इसको स्किप कर सकते हैं। प्याज को हम सिर्फ एक मिनट तक ही फ्राई करेंगे। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच कद्दूकस किया हुआ लहसुन। जो लहसुन नहीं खाते वो भी इसको स्किप कर सकते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दो टमाटर और हरी मिर्च की जो हमने प्यूरी बनाई थी ना, वो इसमें ऐड कर देंगे। प्याज, लहसुन और टमाटर को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इसमें से ऑयल सेपरेट होना शुरू ना हो जाए। तो ये देखिए ऑयल सेपरेट होना शुरू हो गया है। हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। हमने इसमें ऐड किया है एक चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच धनिया पाउडर, थोड़ी सी हल्दी और एक चम्मच नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। और आधा चम्मच हम इसमें ऐड करेंगे पिसा हुआ ज़ीरा। मसाले को हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इसका ऑयल सेपरेट ना हो जाए। अब मैं आपको बताऊंगी कि हमने पानी गर्म होने क्यों रखा था। काफ़ी सारे लोगों की ये सोच है कि पत्ता गोभी में काफ़ी सारी इम्प्योरिटीज़ होती हैं, तो उसी इम्प्योरिटीज़ को दूर करने के लिए हम पत्ता गोभी में एक बॉयल लेंगे, जिससे इम्प्योरिटीज़ का जो डाउट है वो भी क्लियर हो जाएगा। मसाला अच्छे से भुन गया है, ऑयल सेपरेट हो गया है। यहाँ पर मैं इसमें एक कप मटर के दाने ऐड कर दूँगी। मटर के दानों को हम दो मिनट के लिए ही भूनेंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे आलू। आलू को हम नॉर्मल तरीके से नहीं कट करेंगे। मैंने इनको कद्दूकस किया है यहाँ पर और इनको अच्छे से वॉश कर लिया ताकि इसमें जितना भी स्टार्च हो वो सब निकल जाए। आलू, मटर और मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। आप देख सकते हैं कि हमारी सब्ज़ी अभी से ही कितनी डिलीशियस लग रही है। अगर आपने हमारी वीडियो यहाँ तक देखी है और आपको अच्छी लग रही है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि आपके एक लाइक से हमें काफ़ी हिम्मत और हौसला मिल जाता है कि हम आपके लिए और नई नई रेसिपीज़ लेकर आते रहें। तो ये देखिए पत्ता गोभी में एक बॉयल आ चुका है। अब हम इस पत्ता गोभी को भी अपने आलू वाली सब्ज़ी में ऐड कर देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अच्छे से मिक्स करके हम इसको ढक करके 20 मिनट तक लो फ्लेम पर कुक करेंगे। और ये देखिए 20 मिनट हो चुके हैं और हमारी डिलीशियस सी recipe बनकर तैयार है। इस सब्ज़ी को बनाने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता और मैंने मुश्किल से 30 मिनट में बनाकर तैयार कर दी थी। आप इस recipe को एक बार ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको मेरी recipe कैसी लगी। मिलते हैं नेक्स्ट recipe में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।